हाय दोस्तों, आप सभी कैसे हो? मेरे नए ब्लॉग में आपका फिर से स्वागत है। देखिए, आप जो है सामने देख रहे हो दूर दूर तलक गेहूँ की खेती है। और यह जो एरिया है, जंगल के बीचों बीच जंगल को काट कर बनाया गया है। और सामने आप यह जो झोंपड़ी देख रहे हो, इसमें लोग बाग ऊपर रहते हैं रात में और अपनी रात को फ़सल रखाते हैं, जंगली जानवरों से बचाते हैं। और देखिए दूर दूर तलक गेहूँ की खेती हो रही है और सामने फार्म हाउस बना हुआ है। और मैं आपको जहाँ ये फार्म है, जिस जंगल को काट कर बनाया गया है, उस जंगल में आपको लेकर चलता हूँ। देखिए कैसे तारबंदी की है, यहाँ पर बिल्कुल कटीली झाड़ियाँ लगी हुई हैं, बहुत कांटेदार पेड़ लगाए गए हैं। देखिए इन पेड़ों को लगाने का मकसद ये है कि इन फ़सलों को जंगली जानवर नहीं खा जाए आकर। और देखिए दूर दूर तक झाड़ फूस, कटीले तार और कटीले पेड़ लगाए गए हैं। और देखिए मैं जो इसके अंदर जाऊंगा, मुझे यहाँ पर एक रास्ता मिला है, इस पेड़ के ऊपर होकर इस जंगल के अंदर जाऊंगा। और देखिए भाइयों, मुझे इस जंगल के अंदर इस पेड़ के सहारे से होकर अंदर जाना पड़ा है। देखिए यदि मैं धोखे से भी गिर गया तो पूरी कमर में, पूरे शरीर में कांटे चुभ जाएँगे, काफ़ी कटीले कांटे हैं। और देखिए मैं भाइयों जंगल के अंदर आ गया हूँ। और देखिए मैं जंगल के अंदर आ चुका हूँ, जहाँ मुझे भैंसें चरती हुई नज़र आई हैं। और मैं आपको आगे की तरफ़ ले चलता हूँ। देखिए यहाँ के रास्ते कैसे दिए हुए हैं। और देखिए इस साइड घना जंगल है। ये जंगल जो है काफ़ी कटीली झाड़ियों का बना हुआ है, जो कीकर बोलते हैं। और देखिए इन्होंने यहाँ पर रहने के लिए झोपड़ी बनाई है और इस झोपड़ी को भी इन्होंने कटीले झाड़ फूस से बैरिकेटिंग किया है। और देखिए इसमें एक छोटा सा रास्ता दिया है और रात के समय इसमें झाड़ लगा देते हैं ताकि यहाँ पर जंगली जानवर नहीं आ जाए। और मैं आपको यहाँ की व्यवस्था दिखाऊंगा कैसी है। देखिए झोपड़ी की बाहर की साइड है। और देखिए इसको कितने अच्छे से बनाया है, इसमें पानी भी नहीं गिरता बिल्कुल भी। और देखियो ये ताऊ जी अंदर बैठे हैं जो गेहूँ की रखवाली करते हैं। और इनके पास कपड़ों की अच्छी खासी व्यवस्था है रात के लिए और इन्होंने यहाँ पानी की व्यवस्था की है और गांव से इनका यहाँ पर खाना आता है। और देखिए कुछ टाइम इनसे बातें करने के बाद जंगल दिखाएंगे आपको कैसा है। और देखिए मैं वन के बीच में आ गया हूँ। और देखिए यहाँ की लोकेशन कितनी अच्छी है।
वन में काफ़ी हरियाली है और इसमें मुझे जंगली जानवर मिलने का भी काफ़ी ख़तरा है, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पर आकर ब्लॉगिंग कर रहा हूँ। और देखिए सूर्य अस्त होने को है बिल्कुल। और आप देखिए ये जो रास्ते देख रहे हो, ये इधर से उधर जाते हैं। बिल्कुल घना जंगल है, बहुत तकड़ा है ये। और देखिए ये जंगल में जाने के रास्ते हैं, रास्ते काफ़ी ख़तरनाक हैं। और ये जगह बिल्कुल एडवेंचर से कम नहीं है। ये जो आप हरे भरे पेड़ देख रहे हो, जिस टाइम ये सूख जाते हैं, पतझड़ हो जाते हैं, तो इन पे काफ़ी कटीले तार, काफ़ी कटीले कांटे लगे होते हैं। यहाँ पर इतनी कटीली झाड़ियाँ हैं। आप ये जो कांटा देख रहे हो, ये सभी लकड़ियाँ कांटों की हैं। तो यहाँ पर चलना कंफर्टेबल नहीं है। बहुत ही सावधानी से यहाँ पर एक एक पैर रखा जाता है और आगे चला जाता है। देखिए जो पूरा जंगल है, पूरे जंगल में इस टाइप के कांटे हैं। जो मोटी टहनी हो जाती है उस पर इतने मोटे कांटे हो जाते हैं। और पूरा जंगल इन्हीं लकड़ियों का बना हुआ है। देखिए इसका पत्ता कुछ छुई मुई टाइप का होता है। और देखिए ये रास्ता दिया हुआ है और ये भी रास्ता दिया हुआ है। और देखिए इधर भी रास्ता है और देखिए इधर भी रास्ता है। लेकिन मैं बीचों बीच आ गया हूँ, ये भी नहीं पता चल पा रहा कि मुझे वापसी कैसे जाना है, लेकिन कोशिश करता हूँ यहाँ से बाहर निकलने की। देखिए भाइयों, मैं यहाँ पर फंस गया हूँ, लेकिन मेरे निकलने का यहाँ पर कोई भी रास्ता मुझे नहीं मालूम हो रहा। मैं बार बार जिस रास्ते पर जा रहा हूँ, जंगल के अंदर की ओर होते जा रहा हूँ, लेकिन मैंने अपने अनुमान लगाया कि मुझे यहाँ से सूर्य की दिशा के सहारे से बाहर निकलना होगा। कि मैंने जब वन में एंट्री की थी तो मैंने देखा था कि सूर्य किस साइड से निकल रहा है, मैं उस साइड से ही बाहर निकल सकता हूँ। ये मेरे पास एक, मेरे दिमाग में एक फार्मूला आया और मैं इसी के सहारे से जंगल से बाहर निकलूँगा। देखिए यहाँ का ये रास्ता मिला है मुझे निकलने का। और देखिए मेरे सामने कितनी कटीली झाड़ियाँ हैं। और देखिए मेरे पैरों में काफ़ी कांटे लग चुके हैं। जूते होने की वजह से मुझे अभी कुछ एहसास नहीं हो रहा, लेकिन काफ़ी कांटे जूते में लग चुके हैं। और देखिए यहाँ पर एक नहर टाइप है, इसमें बरसात में पानी चलता है, जो जानवर यहाँ के इसमें भरा हुआ पानी पीते हैं। यह भी बहुत कटीला पेड़ है। देखिए जिस टाइम गेहूं पक जाते हैं तो ये जो आप कांटे देख रहे हैं ये काफ़ी कटीले हो जाते हैं। और इस पर एक सफ़ेद रंग का फूल आता है जो हवा में उड़ता रहता है इधर उधर। और देखिए इस समय ये मुलायम है, कुछ समय बाद ये पत्ता काफ़ी कड़क हो जाएगा।
देखिए, तोता उस पेड़ के ऊपर बैठा हुआ है और मुझे उसी दिशा से बाहर निकलना है जंगल से। और देखिए, मैंने वन में एंट्री तो आसानी से कर ली, लेकिन निकलना काफ़ी मुश्किल हो गया दोस्तों। लगभग दो तीन किलोमीटर इधर उधर घूमने के बाद मुझे बाहर निकलने का रास्ता मिला है। और देखिए, फाइनली मैं बाहर आ चुका हूँ और आपको अपने जूतों की कंडीशन दिखाऊँगा कि जूतों में कितने कांटे लग गए। और देखिए, वन में ब्लॉकिंग करते हुए पैरों में कितने कांटे लग गए। देखिए, सब नुकीले कांटे हैं। कम से कम एक जूते में तीस से चालीस तो लग गए होंगे। और देखिए, ये वो तो साइड से निकला है, बिल्कुल पैर के बीचों बीच नहीं गया, काफ़ी नुकीला कांटा है। और देखिए भाइयों, पूरे जूते में कांटे ही कांटे लगे हैं। काफ़ी ख़तरनाक ब्लॉकिंग है जंगल की। और भाइयों, आपको यह जंगल अंदर से कैसा लगा कमेंट कीजिए, चैनल को फॉलो सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, आपका एक सब्सक्राइबर हमारे लिए काफ़ी हमें आगे बढ़ाने की प्रेरणा देता है और इससे हम और ज़्यादा मेहनत करें। ठीक है भाइयों, नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं।